तो दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ टाटा के एक हिडन शेयर के बारे में, और आई थिंक इसके बारे में मैंने पहले भी आपके साथ शेयर करी है इसकी एनालिसिस, दोबारा से वीडियो के माध्यम से अपडेट करवाना चाहूँगा। मैं बात नहीं कर रहा हूँ ttml की, हाँ मैं ttml की बात नहीं कर रहा हूँ, ttml को छोड़ो। आज ttml में अपर सर्किट लगा है, राइट, और ध्यान रखना ये एक जैसे एक वॉल्यूम है, राइट, वॉल्यूम ड्रिवन स्टोरी है। आज मार्केट 2% ऊपर थी और एक अच्छा खासा वॉल्यूम पूरी मार्केट में हमें देखने को मिला है। तो इस स्टॉक में सिर्फ एक अपर सर्किट लगा है जस्ट बिकॉज ऑफ वॉल्यूम, ठीक है। और ये स्टॉक ऑलरेडी 190 से 108 आ चुका है, तो बीच में अगर 108 से 150 भी जाता है ना तो वो बाय नहीं होगा, वो एक ट्रैप होगा। इसका जो शॉर्ट टर्म व्यू है, मतलब जो ट्रेंड होता है वो नेगेटिव है, मतलब स्टॉक को सेल करो। जितना भी यहाँ पर आपको बाय दिखेगा ना, हर एक बाय में बड़े प्लेयर्स एग्जिट करेंगे और हमारा रिटेल उसको बाय करेगा, ठीक है, मतलब रिटेल उसको एक्युमुलेट करेगा। तो ये गलती आपको नहीं करनी है। ये स्टॉक को जितना हो सके आपको सेल ही करना चाहिए अभी के माहौल में, बाय बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अगर आपको बाय करना है तो आप इसको बाय करो पचास रुपये पचपन रुपये के प्राइस में, उससे पहले तो बिल्कुल मत सोचना। तो ये जस्ट बिकॉज ऑफ आप बोल सकते हो मार्केट में एक अच्छी तेज़ी आई है तो उसके वजह से एक अपर सर्किट लगा और कुछ नहीं है, ठीक है। अगर आपको लग रहा होगा ये स्टॉक में ऐसा होने वाला है वैसा होने वाला है, सब रूमर्स है, सब फेक स्टोरी है, तो उसमें बिलीव मत करना, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं उस स्टॉक के बारे में बात कर लेते हैं जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। बारे में बताने से पहले आप पहले कुछ डेटा देखो, ठीक है, जो शायद आपको चकित भी करेगा और आपको डेफिनेटली पुश करेगा कि हाँ आपको टाटा के इस शेयर को ऑब्जर्व करना चाहिए इन्वेस्टमेंट पर्पज से। कंपनी की सेल्स आप देख सकते हो, करंट टीटीएम में जो सेल्स ग्रोथ है 59% है, ठीक है, 5 सालों में 39% है, 10 सालों में 21% है। लगातार कंपनी की सेल्स ग्रोथ बढ़ रही है। प्रॉफिट ग्रोथ भी आप लोग देख सकते हो, टीटीएम में 113% है, 10 सालों में 36% है, 5 सालों में 66% है। तो कंपनी के प्रॉफिट ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी आ रही है। स्टॉक प्राइस का अगर सी ए जी आर बोलते हैं तो लास्ट 20 ईयर्स में, लास्ट 10 ईयर्स में 20% का रिटर्न दे रहा है हर साल, ठीक है। लास्ट 1 ईयर में 36% का रिटर्न दिया, मतलब हर चीज़ में कंपनी अच्छा रिटर्न आपको कमा के दे रही है। प्राइस बहुत छोटा सा है, इतना बड़ा प्राइस नहीं है, अभी आपको दिखाऊंगा। एक mid cap small cap category का स्टॉक है, राइट। तो मैं यही बोलूँगा स्टॉक को चाहो तो आप अपने ऑब्जर्वेशन में रख सकते हो। प्रॉफिट आप लोग यहाँ देख सकते हो, लगातार कंपनी के प्रॉफिट बढ़ रहे हैं। मैंने ईयरली प्रॉफिट खोल रखे, ईपीएस पहले 6 के आसपास था, आज 33 और 35 क्रॉस कर चुका है, ठीक है। क्वार्टरली नंबर्स आप लोग देखिए, ये आपके सामने है। अब शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर मैं बात करता हूँ तो promoters की होल्डिंग मोर देन 75% है, पब्लिक का मात्र 22% के आसपास का पैसा लगा हुआ है। तो आई विल से ये एकमात्र टाटा का स्टॉक है जो अभी तीन सौ सोलह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। टाटा कॉफ़ी भी आपको मिल जाएगा, लेकिन टाटा कॉफ़ी इसके कंपैरिजन में मजबूत नहीं है, ये सबसे मजबूत शेयर है, ठीक है। इसका नाम Tinplate Company of India Ltd है, जिसको एनएसई में TINPLATE बोला जाता है, ठीक है। अब आप इसको ये भी बोल सकते हो कि ये टाटा स्टील की सब्सिडरी कंपनी है, ठीक है। तो डेफिनेटली इस स्टॉक को आप नज़रों में रखो। कंपनी का मेन जो बिजनेस है वो नॉन फेरस मेटल का ही काम करती है, ठीक है। जो कंपनी को, जैसे आपने लेआउट स्टील सुना होगा स्टॉक, वही का बिजनेस है जो लेआउट स्टील का, नॉन फेरस मेटल। अगर आपको बहुत अच्छे तरीके से जानना समझना कंपनी के बारे में, लिंक्स मैं नीचे डाल दूंगा, आप पढ़ सकते हो कंपनी के बारे में, मतलब इसकी वेबसाइट के। अब बाकी बात कर लेते हैं आर ओ सी देखिए 46%, राइट। कंपनी आपको डिविडेंड भी दे रही है मोर देन 1%, तो everything is on the safe note. यही बोलूँगा, यहाँ पर आपका पैसा कहीं नहीं जाने वाला, आपका पैसा ऊपर ही जाने वाला है, मतलब ग्रो होने वाला है, ठीक है। तो आपने लास्ट वन ईयर, टेन ईयर्स के, फिफ्टीन ईयर्स के डेटा देख, देख लिया जो मैंने आपको दिखलाया था पहले, तो नज़रों में रखो, सब कुछ स्टॉक में अच्छा लग रहा है, ठीक है। बाकी एनएससी में कैसा काम होता है, वॉल्यूम कैसा आता है, वो एक बार देख लेते, प्राइस एक्शन भी आपको बतला दूंगा। तो यहाँ पर देखो उनतालीस रुपये की डेली स्टॉक में उठाई गई है, तीन लाख छः लोग घर लेके गए। अगर मैं बात करता हूँ इसके प्राइस के बारे में, आई मीन इसके चार्ट के बारे में, तो चार्ट मुझे क्या बोलने का प्रयास करता है, मंथली चार्ट खोल ले रहा हूँ पहले। मंथली में देखो यहाँ प्यारा सा इनसाइड बार बनने का प्रयास कर रहा है, लेट्स सी कि ये ब्रेकआउट कर पाता नहीं कर पाता है। बाकी अगर बात करते हैं कुछ अदर फैक्टर्स के बारे में, जैसे कि स्टॉक के वॉल्यूम वगैरह वगैरह, तो वॉल्यूम अच्छा खासा आता है और स्टॉक लगातार एक हाई राइज का पैटर्न बना रहा है। स्टॉक का सपोर्ट एरिया बनता है ये तीन सौ सत्ताईस के आसपास, ठीक है। तो तीन सौ सत्ताईस रुपये के नीचे भी आपको ट्रेड करते हुए दिख रहा है, तो अच्छा प्राइस में मिल रहा है स्टॉक अभी आपको, ठीक है। सपोर्ट एरिया के आसपास ट्रेड कर रहा है, मल्टी या सपोर्ट के आसपास, तो एक डिसेंट प्राइस में आपको मिल रहा है। तो डेफिनेटली इस प्राइस में चाहो तो स्टॉक को आप अपने ऑब्जर्वेशन में रख सकते हो। तो इस वीडियो का समाप्त करता हूँ और डेफिनेटली एक अच्छा रिटर्न स्टॉक देखे जा सकता है। लास्ट ट्वेंटी ईयर से कुछ डिसेंट रिटर्न दिया है कमा के, इतना खास नहीं दिया है, लेकिन अगले कुछ सालों में और अच्छा रिटर्न ये आपको कमा के दे सकता है। तो नज़रों में रखो टाटा स्टील की सब्सिडरी कंपनी जिसका नाम है TINPLATE. वीडियो को समाप्त करता हूँ। कुछ भी अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। अगर आप इस कंपनी में काम करते हो, जानते हो कंपनी के बारे में, तो आप अपने विचार नीचे दर्ज करा सकते हो। नहीं हो चैनल में सब्सक्राइब कर लेना। बाकी मिलते हैं अगली।